हाई अब्रिवन electronics4u.com के DIY section में आपका स्वागत है ये प्रोजेक्ट है smallest IoT home automation using ESP826601 क्या कभी आपने एक ऐसा IoT system बनाने के बारे में सोचा है जो size में बहुत छोटा हो चलिए देखते हैं ये प्रोजेक्ट उन लोगों के लिए काफी helpful है जो at most 2 appliances को control करना चाहते हैं I am sure आप इस छोटे से IoT system की काफी applications सोच सकते हैं आप इस प्रोजेक्ट से कई नई बाते जान जाएंगे जैसे की ESP8266 क्या है और इसे output pins को कैसे use करें आई ये इसके main components पर एक नज़र डालते हैं ये है ESP8266 हमारे system का brain ये इस FTDI to USB board के तुरू प्रोग्राम होता है और एक दो चैनल relay module AC appliances को switch करने के लिए चलिए try करते हैं अभी हमें LED के साथ output मिला है अब इसे relay के साथ try करते हैं इस project को बनाने के लिए आप नीचे दिये description पर click कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको ये project पसंद आया होगा Thank you अब आप electronics for you magazine के सारे projects हमारी website electronics4u.com पर देख सकते हैं इससे आपको project की working का proof मिलता है और समझना भी आसान हो जाता है ऐसे कई interesting projects के लिए keep visiting electronics4u.com Thank you